आज की रेसिपी है सबकी फेवरिट चॉकलेट चिप कुकीज यह बहुत आसानी से घर पर बना सकते हैं और यह मैं आपको एक बेसिक रेसिपी दे रही हूँ इसी रेसिपी की मदद से आप बहुत सी और भी बना सकते हैं कुकीज इसमें मुखलिफ वेरियेशन करके आप इनको अवन के बगएर भी बना सकते हैं आज मैं आपको इस वीडियो में अवन के बगएर बनाना नहीं सिखाऊंगी मैं आपको अपनी पिछली चन्द वीडियो में बता चुकी हूँ कि आप अवन के बगार बेकिंग कैसे कर सकते हैं बिल्कुल उसी तरीके से आप इनको भी वैसे बना सकते हैं रेसिपी को स्टार्ट करने से पहले आप अपनी बेकिंग पैन को या बेकिंग फ्रेक को तयार कर लें इसके उपर आप बेकिंग पेपर लगा लीजिए और इसमें हमें सबसे पहले जो चीज चाहिए वो है मक्कन 70 ग्राम और इसमें जितने भी चीजें हम डालेंगे वो सब रूम टेंपरेचर पर होनी चाहिए यह बहुत इंपॉर्टन्ट है अब मैं इसमें डालूंगी सफेज चीनी 50 ग्राम और इसके साथ ही मैं इसमें डाल दूंगी ब्राउन चुगर ये भी मैं इसमें डालूंगी 50 ग्राम अगर आपके पास ब्राउन चुगर नहीं है तो आप इसको स्किप्ट कर दें और सफेज चीनी को यानि वाइट चुगर को ही आप 100 ग्राम कर लीजिए दोनों तरह की चीनी मैंने इसमें डाल दी है अब जो इसका प्रासेस है वो बहुत इंपॉर्टन्ट है आप चाहें तो आप अलेक्टिक पीटर भी इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन इस रेसिपी के लिए कोई खास ज़रूरत नहीं होती आप एक स्पेचला की मदद से इसको यूँ मिक्स करना शुरू करें मक्षन को और चीनी को यूँ इस तरीके से हलके हाथ से अब इसको मिक्स करें और किनारे पर लाकर इसको इस तरह से दबाएं आएस्था आप कटे जाएंगे तो इसका टेक्स्चर जो है और चेंज होता जाएगा और इस तरह से इसका ये क्रीमी सा टेक्स्चर आ जाएगा जैसे कि आपको वीडियो में नजर आ रहा है अब मैं इसमें डालूँगी अंडा एक अदत और ये भी रूम टम्परेचर पर है और ये मैंने छोटे साइस का इस्तमाल किया है अगर आप इस रेसिपी को डबल कर दें तो आप एक बड़े साइस का अंडा इस्तमाल कर लीजिए ये जो रेसिपी मैं आपको बता रही हूँ इससे तक्रीबन आपके 12 से 15 कोकीज आराम से बन जाएंगे अंडा डाल कर इसको मैं स्पेचला की मदद से मिक्स कर रही हूँ आइस्ता आइस्ता आप इसको इस तरीके से मिक्स करते जाएं और ये देखिए कुछ इस स्थरा की कंसिस्टेंसी आपके पास आएगी जब आप इसके अंडा मिक्स कर देंगे ऐसी ही इसकी कंसिस्टेंसी आपकी भी आनी चाहिए जब आप इसको बनाएंगे अब मैं इसमें डाल रही हूँ मैदा, 90 क्राम और इसको मैंने चान कर डालना है अब बाकी के ड्राइ इंग्रेडियन्ट इसमें जाएंगे कॉन्फलोर ये मैं डाल रही हूँ एक खाने का चमच कॉन्फलोर की वज़ा से ये कुकिज जो है ये बाहर से क्रिस्प बनेंगी और अंदर से ये बहुत मॉइस्ट और चुईसी होंगी बेकिंग सोडा इसमें जाएगा एक चौथाई चाय का चमच इस रेसिपी में बेकिंग पाउडर का इस्तमाल नहीं होता बेकिंग सोडा या मीठा सोडा जिसको हम कहते हैं वो इसमें इस्तमाल होगा नमक भी मैं इसमें डालूँगी एक चौथाई चाय का चमच और इन तीन चीज़ों को भी आप सिफ्ट कर लें यानि के चान लीजिए अब मैं इसमें डालूँगी वनिला शूगर अगर आपके पास ये नहीं है तो आप बनिला एस्सेंस पे इस्तमाल कर सकते हैं और ये इसमें जाएगा आधा चाय का चमच तमाम ड्राइ इंग्रीडियन्स अब इसमें जा चुके हैं अब आप स्पैचिला की मदद से इसको फोल्ड कीजिए हलके हाथ से आप इसको मिक्स करते जाएं जैसे जैसे आप इसको मिक्स करेंगे ये टो की फॉर्म में आता जाएगा ये देखे कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी आपके पास आईगी अब इस सेज़ पर मैं इसमें डालूँगी चॉकलेट चिप्स ये मैंने लिये हैं 100 ग्राम अगर आप जादा चॉकलेट पसंद करते हैं तो आप इसकी मिक्तार 1500 ग्राम तक भी कर सकते हैं और चॉकलेट चिप्स डालने के बाद आप इसको मिक्स कीजिए इन चिप्स को इस आमेजे में आप फोल्ड कर लें त्यूंकिए ये टो की फॉर्म में आ गया है इसलिए इसको थोड़ा सा मुश्किल होगा लेकिन आप हलके हाथ से इसको आइस्ता आइस्ता करें तो ये हो जाएगा ये देखिए कुकीज की डो तयार हो चुकी है अब आप इसको फ्रिज में रख दीजिए पंदा मिनट के लिए फ्रिज में रखने का ये फाइदा है कि जब हम इसकी बॉल्स बनाएंगे तो ये बहुत आसानी से बनती जाएंगी फंदा मिनट के बाद मैंने इसको निकाला है अब आप एक चमच की मदद से या हाथ की मदद से ही तकरीबन एक टेबल स्पॉन का ये आमेजा लें अपने हाथ पे इस तरीके से आप इसकी बॉल बनाएंगे और जो बेकिंग ट्रे हमने पहले से तयार करके रखी हुई है उस पे आप रखते जाएं यह इस तरीके से बहुत आसानी से ये बनते जाएंगे क्योंकि हमने इसको पहले फ्रिज में रखा था तो ये थोड़ा से सक्त हो जाएगा जिसकी वज़ा से ये आसानी से बनते जाएंगे बनाकर आप इसको बेकिन फ्रेय पर रख दीजिए यह देखिए मैंने रख दिये हैं अब आप इनको एक घंटे के लिए फ्रिज में रखते हैं तकरीबन एक घंटे के बाद मैंने इनको फ्रिज से निकाल दिया है और यह काफी सक्त हो चुके हैं क्योंकि इसमें मक्षन काफी मिकदार में जाता है और मक्षन जब जम जाता है तो यह डो भी काफी सक्त हो जाती है अब हम इसको बेक करेंगे 175 degree centigrade पे 12-15 मिनट के लिए और अवन को मैंने पहले से प्रिहिट कर लिया था 175 degree centigrade पे यह देखिए 15 मिनट के बाद यह जबदस्ती चॉकलेट चिपको कीज तैयार है आप देख सकते हैं कि यह फूल के साइज में कितनी बड़ी हो चुकी है आप इनको सर्व कीजिए जब आप इनको ट्रे पे रखें तो इस बात का त्यान रखें कि इनके दर्म्यान फासला हो फ्रिज में रखने के बाद जब एक घंटे बाद आप इनको निकालेंगे तो आप इस तेच पर इनको फ्रीज भी कर सकते हैं यह बहुत जबदस टिप है जब आपको ज़रूरत हो आप निकाल के डिफ्रॉस्ट करें और इनको बेक कर लें अगर आपको यह रेसिपी पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकून को प्रेस करें ताकि नई वीडियो के अपडेट साब को मिलती रहें और एक नई रेसिपी तक के लिए अल्ला हाफिज